हेलो एवरीवन गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूं क्या इस्तेमाल है meddle with और meddle in का। कई बार न्यूज़पेपर में आप टकरा सकते हैं meddle in और meddle with, या स्पोकन इंग्लिश में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। आइए सिचुएशन देखते हैं गाइस। meddle in हो या meddle with हो, अब देखिए, to interfere in something that is not one's concern. जब आप meddle in के बात करेंगे कि मेडल के साथ इन लगाएंगे, तो इसका मतलब है कि कोई भी चीज आपके मतलब की नहीं है, किसी के मामले में आप टांग अड़ा रहे हैं, आप उसमें इंटरफेयर कर रहे हैं। आप देख रहे हैं, टू इंटरफेयर इन समथिंग, किसी चीज में इंटरफेयर करना, that is not one's concern, जो किसी का कंसर्न नहीं है, आपका उससे कोई लेना देना नहीं है, कोई कंसर्न नहीं है, और आप उसमें इंटरफेयर कर रहे हैं, it means you are meddling in someone's matter. आप समझ रहे हैं, meddle in आप कर रहे हैं। अगर हम meddle with की बात करते हैं तो meddle with का मतलब है कि टच और हैंडल समथिंग विदाउट परमिशन। अब किसी का कंप्यूटर आप बिना परमिशन के छूने लगे, आप किसी चीज को हाथ लगाने लगे, तो यानी कि आप meddle with कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आप उस चीज को बिना परमिशन के टच कर रहे हैं, उसके साथ कुछ छेड़छाड़ कर रहे हैं, तो आप meddle with कर रहे हैं। कहते हैं ना कि यार वो लड़का मेरे कंप्यूटर को छेड़ने लगा, तो छेड़ने लगा मतलब क्या, he started meddling with. तो आप ऐसे सिचुएशन पे meddle with और meddle in का इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल्स देखिए गाइस। एग्जाम्पल है कि you shouldn't meddle in matters that don't concern you, यानी कि तुम्हें ऐसे मामले में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, अपनी टांग नहीं अड़ानी चाहिए जिससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, कोई कंसर्न नहीं है, और उस मामले में जाकर के तुम हस्तक्षेप कर रहे हो, it means you are meddling in that matter, that जो भी केस है वो। समझ रहे? एक और देखिए, he should not meddle in your privacy. अब आपकी जो प्राइवेसी है उसमें अगर कोई हस्तक्षेप कर रहा है बार बार, it means कि he is meddling in your privacy. तो आप कह सकते हैं कि यार he should not meddle in my privacy, you should not meddle in my privacy, that is meddle in. एक और देखिए, that child started meddling with my computer. अब मेरा कंप्यूटर है, एक बच्चा आया, अब वो छेड़ने लगा। अब मुझे बोलना है इंग्लिश में यार वो मेरे कंप्यूटर को छेड़ना शुरू कर दिया, तो छेड़ना का मतलब यहाँ कोई मोलेस्ट थोड़ी होगा, कोई टीज थोड़ी होगा। हाँ, टच वर्ड यूज कर सकते कि टच करने लगा, बट आप ऐसे कह सकते कि वो जो बच्चा है started meddling with my computer, यानी कि he started messing around with that, उसके छेड़छाड़ करने लगा, meddle करने लगा, हस्तक्षेप करने लगा। तो हस्तक्षेप का मतलब है कि किसी मामले में कोई हस्तक्षेप कर रहा है, लेकिन अगर कोई चीज है आप विद लगाएंगे तो उस चीज को बंदा टच कर रहा है बिना परमिशन के, इधर उधर छू रहा है, कुछ ना कुछ कर रहा है, तो meddle with आप बोलेंगे वहां पर। देखिए, Why are you meddling in their affair? उनका कोई अफेयर, अफेयर का मतलब सिर्फ वही अफेयर नहीं होता, कोई और भी अफेयर मामला है तो उसमें आप हस्तक्षेप कर रहे हैं, it means you are meddling in. एक और देखिए, he was meddling with his equipment. कोई इक्विपमेंट है, कोई आया और वो meddle with करने लगा, उसे छेड़ने लगा, बिना परमिशन के टच करने लगा, it means कि he started meddling with. तो ये है आपका meddle in या meddle with. तो कभी भी अगर आपको न्यूज़पेपर में मिले तो आप समझ जाएंगे क्या होता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स। Thank you guys.